Hello friends, welcome back to my channel, Pregnancy Care and Advice. नहीं जाता, हार्मोन्स के लेवल में होने वाले तुरंत बदलाव से कई स्कीन संबंदी समशाएं भी हो सकती हैं, जिनका नतीजा है जलन और खुजली, इसी के साथ ये हार्मोनल एक्षन, इम्म्यून सिस्टम को स्कीन रियक्षन देने के लिए एक्टिव कर देते हैं, इसक चोटे से छोटा बदलाव भी किसी तरीके के रियक्षन को ट्रिगल कर सकता है, जिससे नर्फ सेंस्टिव हो जाती है और आपको खुजली स्टार्ट हो जाती है, इसके अलावा जब प्रेगनेंसी के दौरान पित रस का फ्लो रूप जाता है, तो पित रस से शरीर के अंद इसके आखरी महिने में बच्चे पर भी असर डाल सकता है, जितना पित जमा हो गया है उसी हिसाब से खुजली की इंटेंसिटी भी बढ़ती है, जिसके कारण समय से पहले डिलीवरी का खत्रा भी बढ़ जाता है, आम तोर पर खुजली को कुछ कंजर्विटिव मैनेजमें इसके अलावा हातों और पैरों में मसाज करने से खुजली कम की जा सकती है, इसलिए रोजाना अपने पार्टनर या फिर अपने देखभाल करने वाले की मदद से आप इस खुजली वाले एरिया की मसाज करें, इसके अलावा आप अपने हातों और पैरों पर दिन में कई ब प्रेगनेंसी के दौरान कभी भी अपने डॉक्टर की सला के बिना दवात ना ले इसके अलावा अगर कॉलिस्टेसिस के कारण आपको खुजली होती है तो आपका डॉक्टर आपके पित रसका लेवल और ब्लेड में लीवर के एंजाइमों और बाकी फाइवरों को मॉनिजर करेगा ये बहुत जरूरी है कि जल्दी डिलीवरी और कॉलिस्टेसिस इंफेक्शन से बच्चे को होने वाले जोखिम का पता लगाया जाए आपका डॉक्टर उसकी अनुसार आपके लिए सबसे अच्छा उपाई बताएगा इसके अलावा दोस्तों प्रेगनेंसी के दौ आपके सबसे अबिता आपके सबसे थिला जाएपके लिलाओ पैस के अलावा जोई दोस्तों नहाएड़ी चापके लिलीवरी पात wysते गाथ याएई